Class twelfth exercise 2.24 what is the area of a plates of a 2 farad parallel plate capacitor given that the separation between the plates is 0.5 centimeter? तो यहाँ तक हमें क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है कि मुझे एरिया फाइंड करना है। एरिया किसका? पैरेलल प्लेट capacitor का, जिसमें सेपरेशन डिस्टेंस हमें दिया हुआ है 0.5 सेंटीमीटर। तो इसे मैं मीटर में कन्वर्ट कर लूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा 0.5 point five into ten raise to power minus two metre. And इस पैरेलल प्लेट capacitor की हमें capacitance यानी कि सी दे दी टू फैरेड। सो हमें मालूम है capacitance of a parallel plate capacitance का फार्मूला क्या होता है, epsilon naught into A upon small d. Small d जो हमारा सेपरेशन होता है। तो एरिया हमें फाइंड करना है, capacitance हमें गिवन है। तो इस फार्मूले को अगर मैं रीराइट करके लिखूं like A is equal to C into D upon epsilon naught. तो यहाँ पे हमें सभी की वैल्यू मालूम है, लाइक सी की वैल्यू थी two farad, so two into D की zero point five into ten raise to power minus two upon epsilon naught की वैल्यू हमारे पास कांस्टेंट होती है eight point eight five four into ten raise to power minus twelve. तो अब इसे सिंप्लीफाई करना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए टू को अगर मैं ज़ीरो पॉइंट वन से मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मेरे पास वन ही बच जाएगा into ten raise to power minus two, ten raise to power minus two. अब यहाँ डिनोमिनेटर में देखिए मेरे पास पावर है ten raise to power minus twelve, ये ऊपर जाके पॉजिटिव की हो जाएगी into ten raise to power plus twelve. अब नीचे मेरे पास क्या बचा एट पॉइंट एट फाइव फोर। अगर मैं वन को एट पॉइंट एट फाइव फोर से डिवाइड करूँ तो मेरे पास आएगा like area is equal to zero point one one two nine into, अब देखिए ऊपर बेस सेम है तो पावर्स ऐड हो जाएंगी, so ten raise to power ten. तो इसे मैं अब राउंड ऑफ करके भी लिख सकता हूँ। सो मैं अगर इसे राउंड ऑफ करके लिखूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा पॉइंट वन वन थ्री। हमने थर्ड डेसिमल प्लेस पे इसे राउंड ऑफ कर लिया, यहाँ पे नाइन था तो जो उसका आगे वाला टर्म था वो एक से बढ़ जाएगा, so zero point one one three into ten raise to power ten. Further इसे अब मैं सिग्निफिकेंट फिगर्स में लिख लेता हूँ, like one point one three into ten raise to power nine. तो ये क्या था मेरे पास एरिया, तो इसकी यूनिट्स क्या आ जाएंगी मीटर स्क्वायर। इतना एरिया होगा उस capacitor का जिसके पास capacitance टू फैरेड होगी। तो आप इस एरिया की फिगर को ध्यान से देखिए, ये काफ़ी बड़ी फिगर है। आपको समझाने के लिए like A is equal to one point one three into, यहाँ पे मेरे पास पावर कितनी है ten raise to power nine, तो इसे मैं ऐसे ब्रेक कर सकता हूँ ten raise to power three into ten raise to power three into ten raise to power three.
यूनिट्स क्या है हमारे पास? मीटर स्क्वायर। हमें मालूम है ten raise to power three kilo के इक्वल होता है, तो ये भी ten raise to power three है तो ये भी किलो हो गया। जो एरिया यहाँ पे अब मेरे पास मीटर स्क्वायर में है उसे मैं अब कन्वर्ट करना चाहता हूँ किलोमीटर स्क्वायर में, तो एक किलो दो किलो, क्योंकि यहाँ पे इसे स्क्वायर करना पड़ेगा। तो मेरे पास इक्वेशन क्या आ जाएगी, one point one three into ten raise to power three into K into K, तो ये के स्क्वायर बन जाएगा। मीटर स्क्वायर तो मेरे पास था ही मीटर स्क्वायर। तो फर्दर हम इसे सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं one point one three into ten raise to power three, तो किलोमीटर, किलो का भी स्क्वायर है मीटर का भी स्क्वायर है, तो हम इसे होल लिख सकते हैं किलोमीटर स्क्वायर। यहाँ पे मेरे पास क्या बच गया, one point one three into ten raise to power three. तो अब ten raise to power three को इस फिगर से मल्टीप्लाई करूँ तो ये मेरे पास आ जाएगा वन वन थ्री ज़ीरो। तो यूनिट्स थी कि मेरे पास कितनी, किलोमीटर स्क्वायर। तो अब ध्यान से देखिए, इतना एरिया चाहिए मुझे दो फैरेड का capacitance लाने में इन पैरेलल प्लेट capacitance में, जिसमें डिस्टेंस मेरे पास 0.5 सेंटीमीटर हो। क्लियर। तो आप इस एरिया का अंदाज़ा लगाइए कितना ज़्यादा एरिया है। लाइक अगर आप इसे रफली ग्यारह सौ भी मान लें तो ग्यारह सौ का क्या मतलब क्या हो गया, अगर हम हाइट की बात करें तो हमें ग्यारह किलोमीटर हाइट देनी पड़ेगी प्लेट की और सौ किलोमीटर इसकी लेंथ देनी पड़ेगी। लाइक इतनी बड़ी प्लेट ग्यारह किलोमीटर आसमान की तरफ। सो आप इस ग्यारह किलोमीटर को कंपेयर करें, सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग वो भी कितनी है, ऑलमोस्ट आठ सौ पचास मीटर के आसपास, इससे कम ही होगी, मतलब आठ सौ चौंतीस मीटर के आसपास है वो, ठीक है। बुर्ज खलीफा इन दुबई, उसकी भी जो लंबाई है वो एक किलोमीटर से कम है। सो आप देख सकते हैं कि मुझे इतनी लंबी प्लेट चाहिए होगी, ये सौ किलोमीटर और इधर से ग्यारह किलोमीटर। सो ये एरिया जो हमने अभी निकाला है ये प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल होगा, ठीक है। इस सेपरेशन के साथ हम इतना capacitance नहीं ला सकते, प्रैक्टिकली नॉट पॉसिबल। तो आगे देखते हैं स्टेटमेंट को। You will realise from your answer why ordinary capacitors are in range of microfarads और लेस। तो यहाँ से उसने कहा है कि जो आपके पास capacitance होते हैं इसीलिए वो बहुत कम होते हैं, लाइक माइक्रोफैरेड मतलब ten raise to power minus six farad है ना, इसकी अगर आप वैल्यू कैलकुलेट करना चाहिए और उससे भी less. However the electrolyte capacitors do have a much larger capacitance zero point one farad because of very minute separation between the conductors. Clear, यहाँ तक हमें मालूम चल गया कि इतना एरिया आता है टू फैरेड capacitor के लिए जिसमें मेरे पास डिस्टेंस कितना हो, ज़ीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर हो। तो एग्जामिनर ने कहा है अब इस आंसर से आपको रियलाइज हो जाएगा कि क्यों जो हमारे सिंपल कैपेसिटर्स होते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम सिंपल कैपेसिटर्स की बात करें, जो हमारी सिंपल कैपेसिटर्स होते हैं उनका जब भी हम capacitance लेते हैं माइक्रोफैरेड में लेते हैं या लेस। नेक्स्ट उसने हमें एक इंफॉर्मेशन और दे दी कि जो हमारे इलेक्ट्रोलाइट कैपेसिटर्स होते हैं Do have a very much larger capacitance like 0.1 farad because जो उसमें सेपरेशन होता है वो बहुत ही मिन्यूट होता है, वेरी वेरी मिन्यूट सेपरेशन। तो आप इस फार्मूले को देखिए, अ, capacitance जितना मैं डी कम करता जाऊंगा उतना मेरा capacitance बढ़ता जाएगा, ठीक है। वो इस लॉजिक पे काम करते हैं, वो डी को जितना हो सके उतना छोटा करते हैं, मतलब बहुत छोटा, निग्लिजिबल, ठीक है, बहुत निग्लिजिबल गैप होता है उनके बीच में, क्लियर। सो दैट्स वाई उनकी जो capacitance होती है वो थोड़ी सी ज़्यादा होती है सिंपल कैपेसिटर से। Thank you for watching the video.